नमस्कार, आप देख रहे हैं Har Khabar Haryana. मैं हूं आपके साथ हिमानी कटारिया। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की अहम खबरों के साथ। देश भर में आज से 15 से 18 साल के आयु वर्ग के किशोरों के वैक्सीनेशन का काम शुरू कर दिया गया है। तो वहीं हरियाणा में भी पंद्रह लाख चालीस हजार किशोरों के वैक्सीनेशन के लिए स्वास्थ्य विभाग ने तैयारियां पूरी तरह से कमर कस ली है। वहीं किशोरों के वैक्सीनेशन को लेकर स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने बताया कि प्रदेश भर में व्यापक स्तर पर 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के बच्चों का टीकाकरण किया जाएगा। प्रदेश में पंद्रह लाख चालीस हजार बच्चों को कोवैक्सीन का टीका लगाया जाएगा। वहीं वैक्सीनेशन के लिए प्रदेश भर में बनाए गए कई टीकाकरण केंद्रों पर वैक्सीनेशन का काम शुरू हो गया है। वैक्सीन लगवाने के लिए 15 से 18 साल के टीनेजर्स वैक्सीन सेंटर पहुंच रहे हैं। वहीं बच्चों को वैक्सीन लगने के आधे घंटे बाद तक डॉक्टरों की निगरानी में रखा जाएगा। बता दें कि वैक्सीनेशन के लिए रविवार देर शाम तक साढ़े छह लाख बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करवाया था, जो आज सुबह बढ़कर आठ लाख से ज्यादा हो गया है। तो संख्या में बढ़ोतरी से ही आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पहले रजिस्ट्रेशन के लिए बच्चों ने छह लाख जो संख्या थी बच्चों की, और वहीं साथ ही साथ आज सुबह तक आठ लाख रजिस्ट्रेशन की संख्या हो गई। तो बच्चों में कितनी जागरूकता है ये आप खुद देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन की संख्या से अंदाजा लगा सकते हैं। चारों तस्वीरें Har Khabar Haryana की स्क्रीन पर करनाल से आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, वहीं बल्लभगढ़ से आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां पर परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा जी जो हैं वह लोगों से अपील करने के लिए पहुंचे थे और कहा था कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो हैं यहां पर आकर वैक्सीन लगवाएं। वहीं यमुनानगर से तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग के तहत बच्चे वहां बैठे हुए हैं और अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। वहीं चौथी तस्वीर आप देख सकते हैं पलवल की है, जहां पर सोशल डिस्टेंसिंग का भी पूर्ण रूप से ख्याल रखा जा रहा है और वैक्सीन सेंटरों पर भारी संख्या में बच्चे जो हैं वहां पर वैक्सीन लगवाने के लिए पहुंच रहे हैं। तो ये अलग अलग क्षेत्रों से हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। गुरुग्राम से तस्वीरें सामने आ रही हैं, जहां पर वैक्सीनेशन के लिए बच्चे पहुंच रहे हैं। पंद्रह से अठारह आयु वर्ग के बच्चे वहां वैक्सीन लगवाने पहुंच रहे हैं। वहीं रोहतक की ये तस्वीर है, जहां पर आप देख सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का पालन करते हुए बच्चे वहां पर अपनी वैक्सीन लगवाने का इंतजार कर रहे हैं। वहीं रेवाड़ी से तस्वीरें हैं, बच्चों बच्चों में काफी उत्सुकता नजर आ रही है। वहीं चौथी तस्वीर जो है हम भिवानी से आप तक पहुंचा रहे हैं, जहां पर आप देख सकते हैं कि वैक्सीनेशन सेंटर्स पर लंबी कतारें लगी हुई है और ऐसे में कोरोना प्रोटोकॉल का सीधे तौर पर पालन किया जा रहा है। तो ये कई क्षेत्रों की आपको तस्वीरें दिखाई हमने, जहां पर बच्चे जो हैं बड़ा बढ़ चढ़कर इसमें आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि इस बात का अंदाजा इसी बात से भी लगाया जा सकता है कि देखिए रजिस्ट्रेशन जो होना था वह पहले छह लाख बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करवाया था और ठीक सुबह होते होते वह संख्या अपने आप में बढ़ी और दो लाख और बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कराया, जिसकी संख्या आठ लाख पहुंच गई। तो ऐसे में बच्चे कितने जागरूक हैं, इस बात का इसी से अंदाजा लग रखा है। तो अलग अलग क्षेत्रों की हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, वैक्सीनेशन सेंटर्स की ये तस्वीरें हैं जहां पे बच्चे काफी एक्साइटेड हैं और साथ ही साथ जागरूक नजर आ रहे हैं कोरोना के प्रति। देखिए, लगातार मामलों में बढ़ोतरी और सीधे तौर पर तीसरी लहर का संकेत कहीं ना कहीं इस बात के जो है वह संकेत देता है कि बच्चे जो है इससे संक्रमण संक्रमित हो सकते हैं। और इस बीच Omicron का खतरा भी लगातार बना हुआ है, जिसे देखते हुए सरकार द्वारा ये कदम उठाया गया और साथ ही साथ अब बच्चों में भी काफी जागरूकता जो है वह नजर आ रही है। बच्चे खुद वैक्सीनेशन सेंटर्स में पहुंच रहे हैं, कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए, अपने चेहरों पर मास्क लगाए हुए वहां पर वैक्सीनेशन का इंतजार कर रहे हैं। और प्रदेश भर में 15 से 18 साल के बच्चों को वैक्सीन लगनी शुरू हो गई है। इस दौरान सीएम मनोहर लाल ने भी ट्वीट कर जानकारी दी। सीएम ने कहा कि कोरोना से जंग में हम सभी की भागीदारी जरूरी है, इसलिए अभिभावक अपने बच्चों को वैक्सीन जरूर लगवाएं और उनका जीवन सुरक्षित करें। वैक्सीन लगवाते समय कोरोना के नियमों का पालन करना न भूलें। तो प्रदेश भर में वैक्सीन अभियान जोरों पर चल रहा है, जहां पर सीएम मनोहर लाल ने भी ट्वीट कर कर लोगों से अपील की है कि वैक्सीन को बिल्कुल भी नजरअंदाज ना करें, क्योंकि एकमात्र रास्ता यही है जिससे हम कोरोना को मात दे सकते हैं। तो हालांकि प्रदेश में 15 से 18 साल के बच्चों को वैक्सीन लगनी शुरू हो गई है, लेकिन इस बीच सीएम मनोहर लाल ने भी ट्वीट कर कर यह जानकारी दी और सीएम ने कहा कि कोरोना से जंग में हम सभी की भागीदारी बेहद जरूरी है, क्योंकि अभिभावक जो है अपने बच्चों को वैक्सीन जरूर लगवाएं और उनका जीवन सुरक्षित करें। वैक्सीन लगवाते समय कोरोना के नियमों का पालन भी करना ना भूलें। अगर आपने वैक्सीन लगवा भी रखी है तो भी सावधानी बरतना बेहद जरूरी है। तो ऐसे में जिस तरह से लापरवाही लोगों द्वारा बरती जाती है वैक्सीन लगवाने के बाद, उसको भी नजरअंदाज ना करें, क्योंकि Omicron जैसे वेरिएंट बेहद घातक साबित हो सकते हैं। तो ऐसे में सावधानी भी एकमात्र रास्ता है इन वायरस से बचने के लिए और इन्हें मात देने के लिए। तो ऐसे में।